Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है dna aur rna mein antar. देखिए, एक तरफ मैंने DNA और एक तरफ RNA को मैंने लिख लिया है। ये है DNA और ये है RNA. तो पहला पॉइंट देखते हैं, DNA. DNA में डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है। आपको याद करना है इसमें DNA में क्या पाया जाता है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा। शर्करा का टाइप होता है डीऑक्सीराइबोज। जबकि RNA में राइबोज शर्करा होती है। RNA में जो शर्करा पाई जाती है वो राइबोज शर्करा होती है। नेक्स्ट है DNA में, इसमें नाइट्रोजनी क्षार, इसमें जो नाइट्रोजनी क्षार होते हैं वो होते हैं एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन और साइटोसिन। अब इसमें देखिए RNA में क्या होता है, RNA में नाइट्रोजनी क्षार एडेनिन, ग्वानिन, यूरेसिल और साइटोसिन होता है। मीन्स यहाँ पर जो चेंज हो रहा है वो चेंज हो रहा है थाइमिन का। DNA में थाइमिन पाया जाता है, जबकि यूरेसिल जो है वो RNA में पाया जाता है थाइमिन के स्थान पर। तो ये चेंज हो रहा है। नेक्स्ट है DNA. तीसरा पॉइंट, DNA के जो अणु होते हैं वो दो लंबे, दो लंबे कुंडलित एक दूसरे के पूरक सूत्रों का बना हुआ होता है, जबकि RNA जो होता है केवल एक ही सूत्र का बना हुआ होता है। मीन्स ये डबल हेलिकल होता है और ये सिंगल होता है। ठीक है, ये कुंडलित होता है डबल हेलिकल के रूप में। नेक्स्ट देखिए DNA ये केवल केंद्रक के क्रोमेटिन सूत्रों में ही पाया जाता है। DNA केवल केवल कहाँ मिलेगा, केंद्रक के जो क्रोमेटिन सूत्र होते हैं, ठीक है, जो गुणसूत्र जिनसे बनते हैं, केवल उन्हीं में DNA पाया जाता है। परंतु RNA जो है वो कहाँ पाया जाता है, केंद्रक के केंद्रकीय द्रव में। जो केंद्रक के अंदर द्रव होता है उसमें भी RNA पाया जाएगा, उसके अंदर जो केंद्रिका होगी उसमें भी RNA पाया जाएगा, और जो कोशिका का द्रव्य होता है उसमें भी RNA पाया जाता है। ये डिफरेंस हो गया। नेक्स्ट है DNA का, द्विगुणन के द्वारा अपने समान नए अणु उत्पन्न करता है। द्विगुणन की एक क्रिया होती है DNA के अंदर, DNA एक से डबल हो जाता है और अपने समान नए अणु का को बना लेता है। कैसे? द्विगुणन के द्वारा। परंतु RNA में कोई भी द्विगुणन की क्रिया नहीं होती। जब RNA हमें बनाना होता है तब हम DNA के द्वारा RNA बनाते हैं। कैसे बनेगा? DNA से बना लेते हैं हम RNA ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा। नेक्स्ट देखिए पॉइंट, ये अनुवांशिक पदार्थ है। DNA जो है वो एक अनुवांशिक पदार्थ है, जबकि RNA अनुवांशिक पदार्थ नहीं है। ये मेन डिफरेंस थे, मेन अंतर थे DNA और RNA में। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.